Hello students, welcome back to Geography Guru channel. हम बात कर रहे थे मानव बस्तियों की। हमारा टेंथ चैप्टर चल रहा था क्लास ट्वेल्थ Geography का, क्लास ट्वेल्थ भूगोल का। हमने पिछले वीडियो में बात की थी मानव बस्तियां क्या होती है, कितने टाइप्स की होती है, और बात की थी हमें मानव बस्तियों की आवास की, निवास की ज़रूरत क्यों होती है। आज का जो हमारा सेशन है, इस एपिसोड में हम बात करेंगे ग्रामीण बस्तियों के बारे में, उनके प्रकार के बारे में, हम बात करेंगे उनकी समस्याओं के बारे में। चलिए हम अपने आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं ग्रामीण बस्तियां। जैसे हमने किया था कि कार्यों के आधार पे और सुविधाओं के आधार पे बस्तियां दो प्रकार की हो सकती हैं, ग्रामीण बस्तियां और नगरीय बस्तियां। ग्रामीण बस्तियां, उनकी विशेषताएं क्या होती है, सबसे पहले यही जानते हैं हम कि ग्रामीण बस्तियां हैं, उनकी मुख्य विशेषताएं क्या होती है। ग्रामीण बस्तियां, यहाँ पर जनसंख्या घनत्व कम होता है, भीड़ भाड़ कम होती है। यहाँ पर प्रति वर्ग किलोमीटर की बात करें तो हम अगर हरियाणा को देखें तो हरियाणा का जो जनसंख्या घनत्व है 2011 की जनगणना के अनुसार वो है 573 पर्सन्स पर स्क्वायर किलोमीटर, 573 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। ग्रामीण क्षेत्रों में और भी कम मिलेगा। अगर हम शहर की बात करें, जैसे विश्व जो शहर हैं, दिल्ली एनसीआर की बात करें, 11,000 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से अधिक जनसंख्या घनत्व है वहाँ। सोचिए कितना गुना अधिक है वहाँ पर। तो यहाँ पर जनसंख्या घनत्व और जनसंख्या कम होती है। दूसरी विशेषता होती है यहाँ पे प्रथाओं, परंपराओं की प्रधानता होती है। आपने घर में बड़े बुजुर्गों से, अपने दादा दादी से सुना होगा कि ऐसा हमारे रिवाज रहा है, ऐसा होता रहा है। कई बार आप पूछते भी हो तो वो कहते हैं कि नहीं, ऐसा होना चाहिए और ऐसा ही होता रहा है तो हम भी ऐसा ही करेंगे। तो यहाँ पर प्रथाएं, परंपराएं जो चल रही होती है उनको माना जाता है, तभी वहाँ पर हम देखते हैं कि संस्कार अधिक होते हैं गांव में। तीसरा, यहाँ पर सामान्य और सादगीपूर्ण जीवन होता है। यहाँ पर कोई भागदौड़ नहीं होती, आराम से लोग अपने काम धंधे करते हैं, उसके बाद एक दूसरे के सुख दुख के साथ ही बनते हैं। आपने देखा होगा एक दूसरे के घरों में भी जाते हैं, बैठते हैं, बातें करते हैं। तो यहाँ पर वो दिखावा नहीं होता, वहाँ पर वो भागदौड़ नहीं होती है। यहाँ पर जो जनसंख्या होती है वो अधिकतर प्राथमिक गतिविधियों में लगी होती है। ज़्यादातर जनसंख्या है, आधे से अधिक जो जनसंख्या है वो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष तौर पर प्राथमिक क्रियाओं या कृषि कार्यों से जुड़ी होती है। शहरों में क्या होता है, वहाँ पे द्वितीयक, तृतीयक या चतुर्थक गतिविधियों में वहाँ पे लगी होती है। यहाँ पर कृषि कार्यों में ज़्यादातर जनसंख्या वो लगी होती है। यहाँ पर अधिकांशतः संयुक्त परिवार पाया जाता है।
संयुक्त परिवार, जॉइंट फैमिली होती है, दादा दादी, चाचा ताया, वो सब कुछ एक ही परिवार में रहते हैं, बड़ा परिवार होता है। शहरों में अधिकांशतः ज़्यादातर स्मॉल फैमिली या फिर न्यूक्लियर फैमिली होती है, छोटा परिवार होता है या फिर एकल परिवार होता है। यहाँ पे उसके विपरीत संयुक्त परिवार होता है। यहाँ पे उत्सव या कोई समारोह हो, शादी समारोह हो, तो गांव के लगभग सभी सदस्य हिस्सा लेते हैं, मिलजुल कर के रहते हैं। शहर में ऐसा नहीं होता। वहाँ पे अगर आप किसी एक बिल्डिंग में रह रहे हो तो आपके ऊपर वाले जो फ्लोर है वहाँ कौन रह रहा है तो वो भी पता नहीं होता, पड़ोसी का नाम तक नहीं जानते, उनका बच्चा कहाँ कौन सी क्लास में पढ़ रहा है ये पता नहीं होता। यहाँ पे आपके दूसरे मोहल्ले के जो दादाजी हैं उनको पता होता है कि ये उसका लड़का या उसकी लड़की और कौन सी क्लास में पढ़ रही है, कौन से स्कूल में जा रही है। यहाँ पर गांव में मेल जोल अधिक होता है। यहाँ पर सामाजिक प्रतिष्ठा, सोशल स्टेटस, वो धन की अपेक्षा ज़्यादा मैटर करती है। समाज में इज्जत वो ज़्यादा मैटर करती है, इसीलिए परंपराओं को मानते हैं। शहर में दिखावा अधिक होता है, वहाँ पे स्टेटस जो बनती है वो पैसे से बनाई जाती है, यहाँ पे ऐसा नहीं होता। और एक और विशेषता है वो ये है कि यहाँ पर मूलभूत सुविधाओं की कमी होती है, चाहे वो शिक्षा की हो, चाहे वो रोज़गार की हो, तो इस प्रकार की सुविधाएं हैं, परिवहन की सुविधाएं हैं, वो अपेक्षाकृत कम होती है। तो ये है ग्रामीण बस्तियों की विशेषताएं कि ग्रामीण बस्तियों में कैसी होती है, क्या-क्या होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ग्रामीण बस्तियां शहरी बस्तियों से कैसे अलग है या फिर नगरीय और ग्रामीण बस्तियों में अंतर बताइए। तो जो ग्रामीण बस्तियों में है उसका अपोजिट है वो शहरी बस्तियों में होता है। अब हम आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं ग्रामीण अधिवासों के प्रकार के। ग्रामीण अधिवास कैसे होते हैं, एक चीज़ बता दूं कि प्रकार और प्रतिरूप दो अलग अलग चीज़ें हैं। प्रतिरूप मतलब वो बने हुए कैसे हैं और प्रकार मतलब कहाँ किस पॉइंट ऑफ व्यू से बनाए गए हैं वो प्रकार होंगे। यानी प्रतिरूप सिर्फ पैटर्न के ऊपर है कि आपने बना कैसे रखा, जैसे आप मोबाइल में पैटर्न लगाते हो तो ये पैटर्न हो गया, और मोबाइल का स्क्रीन है या मोबाइल का टाइप है वो प्रकार हो गया। ओके, तो यहाँ पर ग्रामीण अधिवासों के प्रकार की बात करेंगे कि ग्रामीण अधिवास है वो निम्नलिखित चार प्रकार के होते हैं। सघन हो सकते हैं, एकाकी हो सकते हैं, मिश्रित हो सकते हैं और पल्ली अधिवास हो सकते हैं। एक एक करके देखते हैं हम। सबसे पहले हम सघन अधिवास की बात करते हैं। इनको हम गुंछित भी कह सकते हैं, संहत भी कह सकते हैं, केंद्रित भी कह सकते हैं, संकुलित भी कह सकते हैं। इस प्रकार के जो अधिवास है वो उपजाऊ मैदानों में अधिक पाए जाते हैं। मैदानी भाग है वहाँ पर जहाँ पे जल की सुविधा होती है। इसमें घर जो होते हैं वो पास पास होते हैं। गांव पूरा सघन बसा होता है, यानी पास पास मकान बने होते हैं, घर बने होते हैं और सड़कों का निर्माण भी इन गाँवों में मिलता है क्योंकि जनसंख्या अपेक्षाकृत अधिक होती है। यहीं पर विद्यालय, सामाजिक और धार्मिक स्थल भी गाँव में बने होते हैं। यानी जो बड़े गांव हैं, आप जो आसपास देख रहे हो वो क्या है, सघन या गुच्छित अधिवास है। पास पास घर है और लगभग बेसिक सुविधाएं हैं वो गांव में उपलब्ध हैं, तो उसे हम बोलते हैं सघन या गुच्छित अधिवास। जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सेटलमेंट्स दिए गए हैं, ये जो सेटलमेंट है ये सघन या गुच्छित अधिवास में आएगा। ओके, ये डिस्पर्स्ड है जो एकल अधिवास में है, जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं। दूसरा है एकाकी अधिवास या प्रकीर्ण अधिवास। इस प्रकार के जो अधिवास होते हैं, बस्तियां होती हैं, इसमें मकान है वो बिखरे होते हैं, एक दूसरे से दूर दूर होते हैं। जैसे आप खेतों में देखते हो तो एक घर है, उसके बाद दूसरा घर है, तो इसे हम प्रकीर्ण यानी बिखरे हुए या एकाकी अधिवास कहते हैं। इस प्रकार के हो सकते हैं, यानी सघन हो सकते हैं, उसका अपोजिट एकाकी होते हैं। तीसरे होते हैं मिश्रित अधिवास। इन अधिवासों को अर्ध सघन या अर्ध केंद्रीय अधिवास भी कहा जाता है। ये बीच की अवस्था होती है, यानी कि जो छोटे गांव होते हैं, जैसे यहाँ पे अपने यहाँ पे ढाणी कहा जाता है कि ये विलेज है, विलेज की बजाय इसको ढाणी नाम दिया जाता है, यानी उसमें घर तो हैं लेकिन उन घरों की संख्या कम होती है, सभी सुविधाएं उपलब्ध नहीं होती। उसके बाद पल्ली अधिवास है, इसमें आवास एक दूसरे से अलग लेकिन एक ही बस्ती में होते हैं। उन सबका नाम एक जैसा रहता है, लेकिन इन जो बस्तियों में अलग अलग जातियों के लोग रहते हैं, यानी ये जो सघन है उससे थोड़ा ज़्यादा बिखरा हुआ होता है। एक ही गांव है उसके अलग अलग कोने में अलग अलग जातियों के लोग रहते हैं, तो उसे हम पल्ली अधिवास कहेंगे। तो ये थे अधिवासों के प्रकार कि ये सघन हो सकते हैं जब घर पास पास हो, एकाकी हो सकते हैं जैसे ढाणियाँ होती है दूर दूर हो फार्म हाउस की तरह, और तीसरा मिश्रित हो सकता है, और चौथा पल्ली अधिवास हो सकता है। तो ये हमने आज के सेशन में बात की ग्रामीण बस्तियाँ, उनकी विशेषताएं क्या है और ग्रामीण बस्तियों के प्रकार कौन कौन से होते हैं। आगे हम कंटिन्यू करेंगे, नेक्स्ट सेशन में हम बात करेंगे ग्रामीण बस्तियां हैं उनके प्रतिरूप क्या होते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है आपके एग्जाम के लिए, और हम बात करेंगे ग्रामीण बस्तियों की समस्याओं के बारे में। तब तक के लिए बस इतना ही। Take care, thank you and have a nice day.